Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। राजस्व अधिकारी भर्ती, रेवेन्यू ऑफिसर, एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और भी कुछ ऑफिसर पोस्ट है जिन पर रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन रिलीज हुई है। परमानेंट गवर्नमेंट जॉब है, सैलरी बहुत अच्छी ऑफर हो रही है क्योंकि ऑफिसर्स पोस्ट है। किसी भी विषय से स्नातक है, फ्रेशर भी हैं अगर तो एलिजिबल हैं, बिल्कुल एप्लीकेशन कर सकेंगे। किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन अगर की हुई है, ग्रेजुएट है तो एप्लीकेशन कर सकते हैं। यहाँ पर जो number of post, online application कब से शुरू है, कब तक ऑनलाइन एप्लीकेशन कर सकते हैं, कहाँ से नोटिफिकेशन रिलीज हुई है और सिलेक्शन क्राइटेरिया, एज क्राइटेरिया, सारी चीज़ें हम आगे वीडियो में डिटेल कवर करते हैं। अप्लाई फ्रॉम ऑल स्टेट, दूसरे स्टेट के कैंडिडेट भी अगर एलिजिबल है, इंटरेस्टेड हैं तो यहाँ एप्लीकेशन की जा सकती है। तो इस तरीके से यहाँ पर सबसे पहले सहायक अभियंता, सिविल असिस्टेंट इंजीनियर सिविल, दूसरी फोर्टी वन पोस्ट है। इसके बाद रेवेन्यू ऑफिसर ग्रेड टू, जिसे राजस्व अधिकारी, revenue officer grade two fourteen post है, और अधिशासी अधिकारी एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ग्रेड फोर के सिक्सटी थ्री पदों पर, मतलब कुल मिला के काफी सारी vacancies हो गई। सिक्सटी प्लस फोर्टी तो इधर हो गए हंड्रेड, और फिर हंड्रेड फोर्टी, अराउंड हंड्रेड ट्वेंटी के अराउंड नंबर ऑफ पोस्ट्स हैं, एक सौ बीस पोस्ट हैं, तो काफी है। नोटिफिकेशन कहाँ से रिलीज की गई है? राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर की तरफ से 24 अगस्त 2022 को नोटिफिकेशन, मतलब 24 अगस्त को मैं वीडियो बना रही हूँ, आज ही आफ्टरनून में ये ऑफिशियल वेबसाइट पर अपडेट हुई है। Means Rajasthan public service commission की तरफ से नोटिफिकेशन रिलीज हुई है। Assistant engineer civil, revenue officer grade two and executive officer grade four, इतनी vacancies हैं। और, और इसमें जो नंबर ऑफ vacancies मैंने आपको बता दिए, फिर से यहाँ पे भी लिखा है assistant engineer 41, revenue officer grade two 14 and executive officer grade four 63। सामान्य वर्ग के लिए 12, 6 और 17 क्रमशः इस तरीके से रेस्पेक्टिवली इस तरीके से नंबर ऑफ vacancies हैं। अब राजस्थान से है तो इसके लिए पहले क्वालिफिकेशन की डिटेल हम चेक करेंगे। अनिवार्य शैक्षणिक अर्हता, ये जो पद क्रम संख्या दो और तीन, मतलब कि राजस्व अधिकारी और अधिशासी अधिकारी, रेवेन्यू ऑफिसर और एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, इन दोनों ही पोस्ट के लिए ग्रेजुएट इन एनी डिसिप्लिन, किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन की हुई है जो वैलिड डिग्री होनी चाहिए, तो ग्रेजुएट हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। और जो सहायक अभियंता सिविल वाली पोस्ट है उसके लिए बी सिविल होना, बी बीटेक सिविल होना जरूरी रहेगा, मीन सिविल स्पेशलाइजेशन में बी बीटेक। और राजस्व अधिकारी और अधिशासी अधिकारी के लिए स्नातक होना होगा किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी सब्जेक्ट से, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरी अच्छी चीज ये है कि इसमें परसेंटेज का इशू नहीं है, कोई भी परसेंटेज नहीं मांगी जा रही। तीसरी चीज अच्छी इसमें यह है कि कोई भी एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट आपसे नहीं मांगी जा रही है।
और देवनागरी लिखी, लिपि में लिखी हिंदी और राजस्थानी बोली का कार्य साधक ज्ञान होना आवश्यक है। तो देवनागरी लिपि मतलब ये जो आप पढ़ रहे हैं तो ये पढ़ ले रहे हैं, अगर आप समझ ले रहे हैं तो देवनागरी लिपि उतना ही हो गया। राजस्थानी थोड़ा बहुत आप प्रैक्टिस कर सकते समझ सकते हैं वगैरह। अब इसमें जो है सैलरी की बात करें तो एज की बात करें तो मिनिमम एटीन इयर्स और मैक्सिमम फोर्टी इयर्स। फोर्टी इयर्स जो है वो जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए है। अब जो कैंडिडेट राजस्थान के डोमिसाइल हैं, जिनके पास रेसिडेंशियल है और वो S C S T backward class, more backward class, economical EWS category में आते हैं, उनके लिए फाइव इयर्स की एज में रिलैक्सेशन है। और सामान्य वर्ग की महिला, मतलब जो भी फीमेल कैंडिडेट अप्लाई करेंगे, किसी दूसरे स्टेट से भी करेंगे, उनके लिए फाइव इयर्स की एज में रिलैक्सेशन दी गई है। और जो विडो या फिर जिन मीन्स विडो है या फिर डाइवोर्सी कैंडिडेट, फीमेल कैंडिडेट है, उनके लिए कोई भी अपर एज लिमिट नहीं है। सैलरी की बात कर लेते हैं तो राजस्व अधिकारी और अधिशासी अधिकारी जिसमें कि कोई भी स्नातक, कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं, लेवल 11 एंड लेवल 12 दी जा रही है, तो लेवल 11 और लेवल 12 जो है अच्छी पे स्केल होती है, तो 80,000 आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। लेकिन इन राजस्थान में ये है कि जो परिवीक्षा काल प्रोबेशन पीरियड होती है उसमें एक फिक्स सैलरी दी जाएगी, वो कितना दिया जाएगा यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है। बाद में फिर जैसे ही प्रोबेशन पीरियड ओवर हो जाएगा तो फिर पे मैट्रिक्स पर रेगुलर पेमेंट की जाएगी। अभियंता के लिए लेवल 14 है तो अच्छी सैलरी होगी। अब इसमें पेज नंबर वन पर ही कहीं पर लिखा है, अन्य राज्य के आवेदकों को उक्त लाभ दे नहीं होगा होने के कारण उन्हें सामान्य या अनारक्षित वर्ग में आवेदन करना होगा। मतलब बाहर के स्टेट के कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं, बट उनको अनरिजर्व कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी में आकर एप्लीकेशन करनी होगी। अब इसमें जो डेट है इम्पोर्टेंट वो भी हम देखेंगे। चयन की प्रक्रिया, चयन प्रक्रिया में प्रतियोगिता परीक्षा ली जाएगी और प्रतियोगिता पर परीक्षा का स्थान व वो तो राजस्थान में होगा, क्योंकि राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन कर रही है तो उनके जो मेन सिटीज होंगे वहां पर होगा बिल्कुल। आवेदन की अवधि 29 अगस्त, आज 24 अगस्त को अपलोड हो गई है। पांच दिन में अच्छी तरीके से पढ़ लें अगर कोई बाहर जाकर राजस्थान स्टेट जाकर काम करना चाहते हैं या राजस्थान के ही हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो वो 29 अगस्त से लेके 27 सितंबर मीन्स ट्वेंटी नाइन्थ अगस्त से लेके 27 सितंबर तक आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। और इसकी जो फीस है वो भी चेक करेंगे हम एक बार। फीस की डिटेल इस तरीके से दी है, परीक्षा शुल्क के नाम से देना है।
मैक्सिमम 350 है और मिनिमम 150 है। और डिपेंड करेगा कि आप किस कैटेगरी में, जनरल कैटेगरी के लिए 350 रहेगा, बाकी 250 है, 150 है, 150 है, तो वो देखना। मतलब ऐसा नहीं है कि आ, के लिए निर्धारित परीक्षा शुल्क देना होगा, मतलब सभी को फी तो है, सभी के लिए, किसी के लिए भी फी ऐसा नहीं है कि नहीं है, फी तो है। 150 से लेके 350 तक। परीक्षा योजना एवं पाठ्यक्रम यहाँ पर मेंशन किया गया है कि किस तरीके का भाग ए होगा, भाग बी होगा, means part A part B होगा। तो ये सिविल के लिए दिया गया है इस तरीके से। पार्ट ए में क्या क्या पूछा जाएगा और पार्ट बी में यहाँ पर मेंशन किया गया अगर आप सहायक अभियंता सिविल के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। और ग्रेड टू एवं राजस्व अधिकारी, रेवेन्यू ऑफिसर और एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के लिए अगर अप्लाई कर रहे रहेंगे तो पार्ट ए पार्ट बी है। पार्ट ए में सामान्य ज्ञान जिसमें बताया गया है क्या क्या पढ़ना है, और पार्ट बी में राजस्थान नगर पालिका अधिनियम और नगरीय निकायों से संबंधित योजनाएं, नियम जो राजस्थान से रिलेटेड क्वेश्चंस रहेंगे। टू आवर्स का क्वेश्चन रहेगा, मीन्स एग्जाम रहेगा, सॉरी। बहुविकल्पीय रहेगा, बहुविकल्पीय मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन रहेगा। मूल्यांकन में ऋणात्मक अंकन किया जाएगा, one by three marks cut हो जाएंगे, एक बटा तीन मार्क कट होंगे, मीन्स निगेटिव मार्किंग है। जब भी कई कैंडिडेट पूछते हैं निगेटिव मार्किंग है क्या, तो बिल्कुल है। और इसमें ऑफिशियल वेबसाइट चेक कर लेते हैं एक बार। ये ऑफिशियल वेबसाइट है राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन, बाहर के स्टेट के कैंडिडेट। ये देखिए news anyway, detailed advertisement number nine oblique two thousand twenty two twenty three for local self government department exam 2022। तो ये वाली एडवर्टीजमेंट आपको चेक कर लेनी है। मैंने डिटेल्स कवर करने की कोशिश की है, लेकिन आप खुद लाइन बाय लाइन पढ़े अगर आप एप्लीकेशन कर रहे हैं, क्योंकि फिर अप्लाई करने के बाद आपको पूरे एग्जाम के प्रोसेस से गुजरना होता है, तो इसलिए बाद में किसी रिजेक्शन या इसका डर ना हो, इसलिए खुद एडवर्टीजमेंट के हर पॉइंट को थॉरोली आराम से बैठ के पढ़ें। उसके बाद काफी वक्त है अभी एप्लीकेशन के लिए, लास्ट डेट के लिए। और यहाँ पर लिखा है पद स्थायी है, जो एक क्वेरी होती है यहाँ पर देखें, ये वर्ड यूज किया है यहाँ पर सेंटेंस, पद स्थायी है, तो पद स्थायी है लेकिन पदों की संख्या में मीन्स नंबर ऑफ पोस्ट कम या ज्यादा किए जा सकते हैं, बट पद पर स्थायी है मीन्स पोस्ट्स आर परमानेंट. तो vacancies recruitment is permanent recruitment. Government job Rajasthan public service commission के।